Hello everyone, welcome to my channel tuition zone by Anshika. जैसा कि class nine chapter twelve Heron's formula मैंने लास्ट वीडियो में आपको पढ़ा दिया था और उसका सेमी पेरीमीटर कैसे फाइंड करते हैं वो भी बता दिया था आपको, ठीक है। और मैंने एक एग्जाम्पल भी आपको सॉल्व कराया था। आज हम एक्सरसाइज 12.1 स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, अ ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड, एक ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड है इंडिकेट, यानी कि जो बता रहा है, क्या लिखा हुआ है उसमें, स्कूल अहेड। इस तरीके से आपने कई बोर्ड देखे होंगे ना, ऐसे साइन बोर्ड आपने कई रोड के किनारे लगे हुए देखे होंगे। तो उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, स्कूल अहेड, यानी कि आगे स्कूल है। इज़ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल, यानी कि जहाँ पे ये स्कूल अहेड लिखा हुआ है ना, वहाँ पे वो जो बोर्ड है वो किस तरीके का है, ट्राइंगल का है वो, है ना, ट्राइंगल शेप का। और वो क्या है, एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है। इक्विलेटरल ट्राइंगल का मतलब क्या हुआ, तीनों साइड उसकी इक्वल है, ठीक है। विद साइड ए, हमें साइड भी दे दी ए, यानी कि तीनों साइड इक्वल है, तो मैं लिख सकती हूँ ए ए और ये भी साइड क्या है हमारी, ए है। Find the area of signal board, ये जो सिग्नल बोर्ड है ना, इसका एरिया निकालना है हमें, क्या निकालना है, एरिया, ठीक है। यूजिंग heron'sformula, क्या फाइंड करना है हमें, एरिया निकालना है, लेकिन हम हाफ बेस इंटू हाइट ये फॉर्मूला नहीं लगा सकते, हमें क्या लगाना पड़ेगा, heron's formula. If it's perimeter, हमें पैरामीटर भी यहाँ पे देखो दिया हुआ है 180 centimetre. What will be the area of signal board, signal board का एरिया क्या होगा, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो सॉल्यूशन में हमें गिवन लिखना पड़ेगा कि हमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो मैं यहाँ से गिवन से स्टार्ट करती हूँ। गिवन है हमें सबसे पहले तो इक्विलेटरल ट्राइंगल है, क्या है ये, ट्राइंगल, ठीक है, which is equal, sorry equilateral, ठीक है, ये दिया हुआ है हमें। सेकंड चीज हमें दी हुई है कि उसकी साइड क्या है, साइड इक्वल टू क्या है, ए है, ठीक है, ये भी लिख लिया मैंने। अब बोला पैरामीटर दिया हुआ है 180, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी perimeter equal to 180 centimetre, ठीक है। गलती से आप सेंटीमीटर स्क्वायर मत लगाना, ये पैरामीटर है। तो 180 जब हमें मिल गया तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि एक ट्राइंगल का पैरामीटर क्या होता है, तीनों साइड इसकी प्लस होंगी, ए प्लस ए और plus A equal to 180 होगा कि नहीं होगा। पैरामीटर तो यही होता है ना कि तीनों साइड प्लस कर दो तो आंसर हमारा पैरामीटर का आता है। तो मैंने ये लिखा। अब देखो तीन ए, ये क्या बन गया, A plus A plus A three A equal to one eighty centimetre, ठीक है। इससे हम क्या निकाल रहे हैं आपको पता चल रहा होगा, साइड निकाल रहे हैं। देखिए कैसे, ए यहीं पे रहेगा और थ्री जो है वो उसके अपॉन में चला जाएगा, तो क्या आएगा आंसर, सिक्सटी सेंटीमीटर, है ना। थ्री से एटीन जाएगा सिक्स बार तो सिक्सटी, यानी कि साइड हमें पता चल गई कितनी है, सिक्सटी सेंटीमीटर। अब साइड हमें पता चल गई है तो आपको लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था सेमी पैरामीटर, है ना, तो निकालते हैं यहाँ पे सेमी पैरामीटर।
Semi perimeter equal to क्या होता है, साइड, तीनों साइड को प्लस करके अपॉन करना है, हाफ करना है। मैं सेमी का मतलब ही हाफ होता है ना, तो मैं करती हूँ एक साइड आपकी क्या है, ये sixty plus sixty plus sixty हुई ना तीनों साइड, और अपॉन हमने क्या दे दिया टू, तो क्या हो जाएगा सिक्स थ्री, ये हुआ एट वन एट्टी है ना, और वन एट्टी का टू से डिवाइड दे देंगे तो क्या आएगा नाइन्टी, यानी कि सॉरी नाइन्टी डिग्री लगाने की आदत हो गई है, सिर्फ क्या होगा ninety. Semi semi perimeter centimetre में होगा, मैंने लिखा, यानी कि एस इक्वल टू हमने क्या निकाल लिया है नाइन्टी सेंटीमीटर, ठीक है। और आपको फॉर्मूला तो पता ही होगा हीरोन फॉर्मूला का, लास्ट वीडियो आपने देखी होगी, लिखती हूँ मैं यहाँ पे Heron formula, area of triangle, ये मैंने रूट लगाया एस यानी कि semi perimeter, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। ये फॉर्मूला आपको लास्ट वीडियो में बताया था, आप जाके देख भी सकते हैं एक बार अगर आपने नहीं देखा है ये वीडियो तो। Equal to S equal to ninety है तो एस की जगह आप क्या रख दोगे नाइन्टी, ये मैंने रखा नाइन्टी, एस एस की जगह आप अभी नाइन्टी रख सकते हैं, मैंने एस ही लगा दिया। माइनस ए, ए क्या है आपका सिक्सटी है, फिर से यहाँ पे भी नाइन्टी माइनस ए क्या है आपका सिक्सटी, और एस तो हमारा क्या नाइन्टी माइनस सिक्सटी। मैंने ऐसा क्यों किया ए बी और सी को, क्योंकि हमें यहाँ पे हम बोल सकते हैं A equal to B equal to C है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल है, इसलिए मैंने ए बी सी की जगह ए की वैल्यू रखा सिक्सटी सिक्सटी और सिक्सटी। अब देखिए यहाँ पे आप सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, ये जो नाइन्टी है वो तो यहीं रहेगा, नाइन्टी माइनस ये क्या है मल्टीप्लाई में तो है सब, तो नाइन्टी माइनस सिक्सटी क्या हो जाएगा thirty, ninety minus sixty thirty, और ये भी ninety minus sixty thirty degree, ठीक है। अब एक आ, आप बात बताइए, क्या नाइन्टी को मैं, ये नाइन्टी डिग्री जो है उसको मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि थ्री इंटू थर्टी लिख सकती हूँ ना, थ्री थ्री ज़ा नाइन्टी, ये थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है और जीरो नाइन्टी, तो इंटू फिर बचा थर्टी, ये वाला थर्टी और ये वाला थर्टी। तो इसमें आपको दिख रहा होगा पेयर बन रहे हैं हमारे, देखिए कौन से पेयर, एक ये पेयर और एक ये पेयर। तो इससे मैं बाहर एक फाइंड कर सकती हूँ, इसका निकाल सकती हूँ, रूट से निकल जाएगा ये, कितना निकलेगा थर्टी, और इस पेयर में से एक रूट से निकल जाएगा थर्टी, अंदर क्या बचा सिर्फ और सिर्फ रूट थ्री बचा। और ये हम क्या फाइंड कर रहे हैं, एरिया फाइंड कर रहे हैं ना, एरिया ऑफ ट्राइंगल। तो थर्टी और थर्टी क्या हो जाएगा हमारा nine hundred, thirty into thirty nine hundred, और रूट थ्री ये बचा। बस इसे आगे और सॉल्व कर नहीं सकते हैं। तो ये आपका आंसर हो गया एरिया ऑफ ट्राइंगल का, ये रहा आपका आंसर।
इस तरीके से आपको जो आंसर फाइंड करना था, यहाँ पे देखिए the find what will be the area of signal board, यानी सिग्नल बोर्ड का एरिया क्या होगा आपका नौ नाइन हंड्रेड रूट थ्री, है ना। आई होप आप लोगों को पूरा वीडियो समझ में आया होगा और क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। एक बार आप ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा इसकी और ध्यान रखिएगा इसमें आपको ये ए साइड निकालनी है। सबसे पहले आपको साइड फाइंड करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपका क्वेश्चन स्टार्ट होगा। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो don't forget to subscribe my channel and like the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Thank you.